Hello friends, welcome to the Lotus Point. आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि टीडीएस के रिटर्न कितने प्रकार के होते हैं, उसे आप कैसे बिना किसी सॉफ्टवेयर के खुद से फाइल कर सकते हैं। इसको फाइल करने का स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस हम इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो ये वीडियो काफ़ी इंफॉर्मेटिव होने वाली है, आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। अगर आप चैनल पे नए हो तो आप अभी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर भी क्लिक कर दें, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे ही यूजफुल वीडियो लाते रहते हैं, चाहे वो इनकम टैक्स हो, टीडीएस हो, जीएसटी हो, टैली हो, बेसिक कंप्यूटर एजुकेशन हो या फिर एमएस ऑफिस हो। हम ऐसे ही वीडियो अपने चैनल पे लाते रहते हैं, तो आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। अब हम बात करते हैं कि टीडीएस के रिटर्न। टीडीएस के रिटर्न बेसिकली दो प्रकार के होते हैं। सबसे पहले 26Q और दूसरा 24Q। 26Q होता है जो अदर देन सैलरी में यूज होता है और 24Q जो सैलरी वालों के लिए यूज होता है। तो हम इस वीडियो में समझने वाले हैं कि 26Q जो कमीशन, कॉन्ट्रैक्ट, रेंट, प्रोफेशनल या ऐसे ही जो अदर देन सैलरी में यूज होता है, उन सब के ऊपर अगर हम कोई टीडीएस का पेमेंट करते हैं, उसके रिगार्डिंग अगर अपने को कोई रिटर्न फाइल करना होता है तो उसके लिए आपको फॉर्म 26Q फाइल करना रहेगा। हम इस वीडियो में 26Q के बारे में सीखेंगे कि कैसे इसे फाइल कर सकते हैं, उसके पूरे प्रोसेस को स्टेप बाय स्टेप समझेंगे। तो हमें इसके लिए कोई भी सॉफ्टवेयर लेने की जरूरत नहीं है, हमें इसे जो गवर्नमेंट ने यूटिलिटी प्रोवाइड की है उसकी सहायता से हम इसे इजीली फाइल कर सकते हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं कि वो यूटिलिटी हम कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, उसमें हम कैसे अपने डिटेल फिल करके अपना रिटर्न फाइल कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको गूगल पे आ जाना है, उसके बाद आपको यहाँ पे टाइप करना है टिन स्लैश एन एस डी एल। जैसे ही आप लिखते हैं, सबसे पहली पहली वेबसाइट है, यहाँ पे आ जाएगा टिन एन एस डी एल। यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप ये वेब पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे आपको डाउनलोड के ऑप्शन पे टिक करना है। E T D S quarterly returns, अगर आप अपना नया टीडीएस का रिटर्न फाइल करने जा रहे हैं तो आपको रेगुलर फाइल लेनी है। अदरवाइज अगर आप अपने रिटर्न में कुछ करेक्शन या मॉडिफाई कर रहे हैं तो आपको करेक्शन की फाइल डाउनलोड करनी होगी। तो हम सबसे पहले रेगुलर को टिक करेंगे क्योंकि हम रेगुलर फाइल करेंगे। यहाँ पे यहाँ पे आप जैसे ही आप नीचे आएंगे, यहाँ पे आपको दिखाएगा प्रिपेयर रिटर्न यूटिलिटी। आपको हमेशा ये ध्यान रखना है कि ये Utility हर बार अपडेट होती रहती है, तो आप जब भी अपना रिटर्न फाइल करें उससे पहले आपको ये Utility फिर से डाउनलोड कर लेना है। उस दिन की जो नई Utility होगी उसी पे ही आपको काम करके अपना रिटर्न सबमिट कर देना है। यहाँ पे जो गवर्नमेंट है हर वीक, हो सकता है वीक में दो बार इस Utility को अपडेट करती रहती है, तो आप मेक श्योर हो जाएं जब भी आप अपना TDS का रिटर्न फाइल कर रहे हैं तो आपको हमेशा नया Utility ले लेना है और उसी के बेस पे अपना TDS का रिटर्न फाइल कर देना है। तो हमने सबसे पहले जैसे ही इस पे टिक किया है तो यहाँ पे आपका डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। जैसे ही आप क्लिक करेंगे TDS का जो आरपीयू है वो यहाँ पे आपका डाउनलोड हो जाएगा। तो हमने ये जो आरपीयू है वो डायरेक्टली डाउनलोड करके रखा है सिस्टम में, तो हम उसे देखते हैं कि कैसे उसकी मदद से हम अपना TDS का रिटर्न फाइल कर सकते हैं। ये TDS का रिटर्न जब आप डाउनलोड करेंगे तो आपको इस तरह दिखेगा। उस पर आपको राइट क्लिक कर देना है, यहाँ पे एक्सट्रैक्ट ऑल कर देना है क्योंकि ये जिप फोल्डर है। आप जैसे ही इस पे एक्सट्रैक्ट करेंगे यहाँ पे ऐसा एक फोल्डर बन जाएगा। इसको आप जैसे ही ओपन करेंगे यहाँ पे आपको दिखेगा TDS RPU जो वन के बी पे है। इसके लिए आपको हमेशा ध्यान रखना है कि आपके सिस्टम में जावा इंस्टॉल होना चाहिए। अगर आपके सिस्टम में जावा नहीं है तो आपको जावा डाउनलोड करके उसको इंस्टॉल कर लेना है, जो पाँच मिनट का ही प्रोसेस है। आपको यहाँ पे TDS RPU ये फाइल है जिसको आपको रन करना है। अगर आपके सिस्टम में ये फाइल नहीं सपोर्ट करती है तो आप नीचे जो इसका दिया हुआ है TDS RPU 4.6, आप इस पे भी टिक करके अपना रिटर्न सबमिट कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम TDS RPU पे टिक करते हैं। जैसे ही आप एक टिक करेंगे यहाँ पे एक पॉपअप आ जाएगा। इस पॉपअप को आपको ओके कर देना है। जैसे ही आप ओपन करेंगे यहाँ पे ऑप्शन आएगा कि आप कौन सा फॉर्म सबमिट करना चाहते हैं। जैसे कि हमने बताया कि TDS के रिटर्न के लिए बेसिकली दो फॉर्म्स होते हैं, 26Q और 24Q, जो सैलरीड वालों के लिए होता है। उसके बाद इसमें आप TCS के भी रिटर्न फाइल कर सकते हैं। तो हम अभी समझते हैं कि सबसे पहले 26Q कि उसको किस तरह हम फाइल कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पे 26Q सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे दो ऑप्शन आता है, रेगुलर और करेक्शन। जैसा कि मैंने बताया कि आप अपने रिटर्न में कुछ मॉडिफाई या करेक्शन करना चाहते हैं तो आपको करेक्शन पे टिक करके उसको प्रोसेस कर देना है। हम यहाँ पे TDS का जो रेगुलर स्टेटमेंट होता है उसको हम फाइल करने का प्रोसेस समझ रहे हैं। तो यहाँ पे 26Q, यहाँ पे रेगुलर, और आपको यहाँ पे क्लिक टू कंटिन्यू कर देना है। अगर आपके पास पहले से कोई सेव फाइल पड़ी हो जिसको आप ओपन करना चाहते हैं तो यहाँ से आप टिक करके open a save regular file पे टिक कर सकते हैं। इस ऑप्शन को भी हम समझेंगे। सबसे पहले हम अभी क्लिक टू कंटिन्यू पे जाते हैं। जैसे ही आप क्लिक टू कंटिन्यू करते हैं यहाँ पे Form 26Q आपके सामने ओपन हो गया है। यहाँ पे आपको जो कुछ बेसिक डिटेल्स है, आपका टैन नंबर, आपका फर्म है तो आपका उसका पैन नंबर, आप कौन से फाइनेंशियल ईयर का अपना रिटर्न फाइल कर रहे हैं, उसके रिलेटेड कौन से क्वार्टर का आप अपना रिटर्न फाइल कर रहे हैं, कुछ आपकी बेसिक डिटेल्स, जो एम्प्लॉयर का नाम, उसका पैन नंबर, उसका एड्रेस, उसका ईमेल आईडी, ये सब चीज़ें कुछ बेसिक है जो आपको यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप फिल करनी होगी।
तो ये तो था कि अगर आप अपना रिटर्न फाइल कर रहे हैं और आपने यहाँ पे बेसिक डिटेल फाइल करके इसको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट, तो ये तो था कि जो 26Q है उसकी फॉर्म की बेसिक चीजें हैं जिसके बिहाफ पे हम अपना रिटर्न फाइल कर रहे हैं। अब आता है कि दूसरा इसके अंदर चालान की डिटेल। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे फाइनेंशियल ईयर सेलेक्ट कर लिया है। सपोज आप अभी का फाइनेंशियल ईयर कर रहे हैं या फिर आप अपना लास्ट ईयर का रिटर्न फाइल कर रहे हैं, तो आप यहाँ पे जो भी पीरियड है वो पीरियड आप सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे ही आप सेलेक्ट करेंगे यहाँ पे क्वार्टर का ऑप्शन आएगा कि कौन से क्वार्टर को आपको, कौन से क्वार्टर का आप अपना टीडीएस का रिटर्न फाइल करना चाहते हैं। जैसे बेसिकली अभी करंट ईयर है तो उसमें अभी क्वार्टर वन ही अवेलेबल है। अगर आप लास्ट ईयर का करते हैं तो आपके पास चारों क्वार्टर का ऑप्शन आ जाएगा कि आप क्वार्टर वन, टू, थ्री, फोर उसमें से कुछ भी जो अपना रिटर्न फाइल कर रहे हैं वो आप चूज कर सकते हैं। आप ये ध्यान रखना कि क्वार्टर वन जो फाइनेंशियल ईयर 23-24 का है उसकी गवर्नमेंट ने ड्यू डेट एक्सटेंड कर दी है। जिसकी ड्यू डेट पहले 31 जुलाई थी उसको बढ़ा के उसको 30 सितंबर तक कर दी है। तो अगर आपने अपने टीडीएस के रिटर्न फाइल नहीं किए हैं क्वार्टर वन के तो आप आराम से थर्टी सितंबर तक कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप जैसे ही अपना फाइनेंशियल ईयर एंड जिस क्वार्टर का आप अपना रिटर्न फाइल करना चाहते हैं वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद आप समझते हैं कि यहाँ पे आपको बेसिक डिटेल्स है वो आपको फिल करनी होगी। उसके बाद आप नेक्स्ट स्टेप पे जा सकते हैं। नेक्स्ट स्टेप आता है चालान का। इसमें बेसिकली आपको जब भी आप अपना टीडीएस का रिटर्न फाइल करेंगे आपको हमेशा ये ध्यान रखना है कि जब भी आप अपना टीडीएस का रिटर्न फाइल कर रहे हैं तो आपके पास बेसिक दो चीजें आपके पास अवेलेबल होनी चाहिए। सबसे पहले आता है चालान की डिटेल और दूसरा आता है डिडक्टी की डिटेल। चालान की डिटेल क्या होती है कि आप कोई भी टीडीएस का पेमेंट करते हैं, चाहे वो 94C में हो, 94J में हो, 94I में हो, आप कोई भी टीडीएस का पेमेंट करते हैं तो उसका एक चालान क्रिएट करना होता है, उसके थ्रू आप उसका पेमेंट करते हैं। तो यहाँ पे बेसिकली जो आपका चालान का डिटेल होता है वो क्या होता है कि आपने कौन सी डेट को पेमेंट किया है, आपने कौन सी बैंक से पेमेंट किया, उसका बीएसआर कोड, आपने कौन से बैंक के थ्रू पेमेंट किया, उसका एक चालान सीरियल नंबर जनरेट होता है। ये बेसिकली चालान की डिटेल्स होती है जो अपने को यहाँ पे फिल करनी होती है। डिडक्टी की डिटेल में क्या आता है, बेसिकली उसका नाम, उसका पैन और आपने कौन सी डेट को उसको सर्विस का पेमेंट किया है। ये बेसिकली तीन चीजें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है। तो आपको 26 फॉर्म फिल करने के लिए सबसे पहले जो कंपनी की बेसिक डिटेल्स है, उनका पैन, उनका टैन नंबर, उनके जो ओनर या डायरेक्टर है उनकी डिटेल्स, उसके बाद आपको चालान की डिटेल्स एंड then आपको डिडक्टी की डिटेल फिल करनी रहती है। ये सब चीजें आप फिल कर लेते हैं तो आपको अपना रिटर्न प्रोसेस कर देना है उसके बाद। तो हम समझते हैं कि कैसे हम इसको फिल कर सकते हैं, कैसे हम स्टेप बाय स्टेप चालान की डिटेल कैसे ऐड करेंगे, कैसे हम उसके बाद चालान के बाद हम डिडक्टी की डिटेल ऐड करेंगे, तो उसको हम समझते हैं। तो सबसे पहले मैं इसको जो हमने एक फाइल को सेव करके रखा है उसको मैं यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ ताकि आपको बेसिकली सब चीजें क्लियर समझ आ जाएगी। यहाँ पे हम वापस से टीडीएस के आरपीयू है उसको ओपन कर लेते हैं।
यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि एक ऑप्शन आता है open a saved regular file. अगर हमने रेगुलर का रिटर्न फाइल करना है तो यहाँ पे एक ओपन ए सेव्ड, जैसे मैंने आपको बताया कि आपने अपना डिटेल्स है वो आपने फिल करके रख लिया है। अब आप चाहते हैं कि समझो कि आपके पास डिडक्टी की कुछ पैन इंफॉर्मेशन है या डेट ऑफ पेमेंट है वो आपके पास आई नहीं है, तो आपने उसको होल्ड कर दिया कि यार अब तो मैं रिटर्न अपना प्रोसेस नहीं कर सकता हूँ, तो आप उसको सेव करके रख सकते हैं। आप कभी भी जैसे भी आपके पास डिटेल आ जाती है वो सेव फाइल को आप ओपन कर सकते हैं और उसमें बेसिकली आप डिटेल ऐड करके अपना रिटर्न फाइल कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने वैसे ही एक ड्राफ्ट है वो सेव करके रखा है आप लोगों के लिए, जो मैं यहाँ पे ओपन कर रहा हूँ। तो आपको वो पाथ सेलेक्ट कर लेना है जहाँ पे वो ड्राफ्ट आपकी पड़ी है, आपको उस पर टिक कर देना है और देन आपको ओपन पे टिक करना है। जैसे ही आप ओपन करेंगे यहाँ पे फाइल ओपन सक्सेसफुली मैसेज आ जाएगा। तो इसका मतलब आपने जो डिटेल फिल की है वो सब आपकी यहाँ पे सेव हो गई है। तो सबसे पहले जैसे मैंने आपको बताया कि यहाँ पे आपको सबसे पहले फाइनेंशियल ईयर सेलेक्ट करना है, देन आप कौन से क्वार्टर का अपना रिटर्न फाइल कर रहे हैं वो क्वार्टर आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद कंपनी की जो टैन डिटेल है, पैन डिटेल है, यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं कि अगर कंपनी इंडिविजुअल है, एच यू एफ है, फर्म है या पार्टनरशिप एल एल पी है या फिर कोई कंपनी है, तो आपको यहाँ से पॉपअप से सेलेक्ट कर लेना है कि टाइप ऑफ डिडक्टर क्या है। उसके बाद यहाँ पे आपको बेसिक जो डिडक्टर एम्प्लॉयर कौन है उसकी डिटेल आपको यहाँ पे फिल करनी होगी कि जो आप स्टेटमेंट फाइल कर रहे हैं उनके एम्प्लॉयर कौन है। तो आप उनका नेम, उनका डेजिग्नेशन, अगर आपकी कोई ब्रांच अवेलेबल है तो आप ब्रांच या डिवीजन कुछ है तो आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। उसके बाद उनका रेसिडेंशियल एड्रेस, ताकि ये गवर्नमेंट के पास रिकॉर्ड के लिए रहे। यहाँ पे एक ऑप्शन आता है कि अगर आपने ये एड्रेस को चेंज किया है अपने प्रीवियस रिटर्न के हिसाब से तो आपको यहाँ पे ऑप्शन को यस कर देना है। अगर आपने नहीं किया है तो बेसिकली जो डिटेल्स आपने फिल की है वो ही फॉर्म 27A पे प्रिंट होके आ जाएगी। उसके बाद आता है कि यहाँ पे particular of the person responsible for deduction of tax, यहाँ पे रेस्पॉन्सिबल पर्सन की डिटेल डालनी होती है। यहाँ पे आप चाहे तो सेम एज अबव कर सकते हैं। सपोज कोई इंडिविजुअल है या कोई कंपनी है तो उसमें आप दिखाना चाहते हैं कि ये पर्सन रेस्पॉन्सिबल है जिनका डिटेल हम यहाँ पे फिल कर रहे हैं। हो सकता है कि आप जब भी ऑनलाइन करेक्शन करना चाहे या फिर आप ऑनलाइन कुछ भी मॉडिफिकेशन करना चाहे आप उनका डीएससी यूज कर सकते हैं। तो यही पर्सन का आपको डीएससी यूज करना होगा क्योंकि यही पर्सन को हम यहाँ पे रजिस्टर कर रहे हैं। तो उनका आपको यहाँ पे बेसिक डिटेल्स, उनका पैन नंबर, उनका एड्रेस और उनकी जो ईमेल आईडी है वो आपको यहाँ पे कुछ फिल करनी होगी। अगर आपने अपना पहला रिटर्न उससे पहले भी फाइल किया है तो आपको यहाँ पे उसका डिटेल डाल देना है कि आपने प्रीवियस रिटर्न फाइल किया है और उसका जो प्रोविजनल रिसिप्ट नंबर है वो आपको यहाँ पे मेंशन कर देना है। अगर आप अपना पहला रिटर्न फाइल कर रहे हैं तो ये ऑप्शन को आप नो कर सकते हैं, तो फिर आपको यहाँ पे कुछ भी क्लिक करने की जरूरत नहीं है। जैसे ही आप इसको नो करेंगे एक पॉपअप आपके सामने ओपन होगा कि आप कंफर्म कीजिए कि आपने कोई भी रिटर्न फाइल नहीं किया है।
तो यहाँ पे आपको ओके कर देना है। ओके आप जैसे ही करेंगे, आप इस फाइल को चाहे तो सेव कर सकते हैं थोड़ा थोड़ा करके कि कभी पीसी बंद हो गया या कुछ करप्ट हो गई तो आप इसको वापस से इतनी डिटेल्स वापस से नहीं फिल करनी पड़े, इसके लिए आप यहाँ से इसको सेव का ऑप्शन कर सकते हैं। आप जैसे सेव करेंगे ये आपको लोकेशन पूछेगा कि आपको कौन से ड्राइव में कौन से लोकेशन पर आपको सेव करनी है, उसको आपको सेव कर देना है। हमने जैसा कि ये फाइल पहले से ही सेव रखी है तो इसको हम सेव नहीं करेंगे फिर से। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं कि सेकंड ऑप्शन आता है चालान। जैसा कि मैंने आपको बताया कि चालान की भी एक पेमेंट की ड्यू डेट होती है। अगर आप मंथली अपने कंपनी में जो भी पर्सन है उनका अगर आप कोई टीडीएस डिडक्ट करते हैं, चाहे वो सेक्शन 94 सी में हो, चाहे वो सेक्शन 94 जे में हो, चाहे वो कोई भी सेक्शन में हो, अदर देन सैलरी में अगर आप उनका टीडीएस कट करते हैं तो उसका आपको टीडीएस का पेमेंट नेक्स्ट मंथ की सेवन तारीख से पहले पहले उसका पेमेंट कर देना होता है। ये था बेसिक जो टीडीएस का पेमेंट। अब होता है कि टीडीएस का रिटर्न भी आपको फाइल करना होता है तो उसकी ड्यू डेट होती है कि जैसे ही आपका जून जो फर्स्ट क्वार्टर एंड होता है उसके नेक्स्ट मंथ की 30 तारीख या थर्टी फर्स्ट जो भी उसके पहले आता है आपको वो डेट तक अपना रिटर्न सबमिट करना रहता है। तो सपोज जून पहला क्वार्टर एंड हो गया तो इसकी ड्यू डेट होती है थर्टी फर्स्ट जुलाई, तो आपको बेसिकली थर्टी फर्स्ट जुलाई के पहले आपको अपना टीडीएस का स्टेटमेंट फाइल कर देना रहेगा। अगर सपोज आप थर्ड क्वार्टर में है जो अक्टूबर नवंबर दिसंबर होता है तो उसकी ड्यू डेट होगी थर्टी फर्स्ट जनवरी, तो आपको थर्टी फर्स्ट जनवरी के पहले अपना टीडीएस का रिटर्न फाइल कर देना होता है। यहाँ पे हमने आपको पहले भी बताया था कि 26Q है उसकी ड्यू डेट एक्सटेंड हो गई है। फर्स्ट क्वार्टर की जिसकी पहले ड्यू डेट थर्टी फर्स्ट जुलाई थी उसको बढ़ा के 30 सितंबर कर दिया है। यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि 24Q की ड्यू डेट नहीं एक्सटेंड हुई है, वो ड्यू डेट ऑलरेडी जो थी वही है, क्योंकि बेसिकली बहुत सारे लोग हैं जो 24Q एनुअली ही फाइल करते हैं तो उसके लिए उसकी ड्यू डेट एक्सटेंड नहीं हुई है। तो हम अब समझते हैं कि जो 26Q है उसमें हम चालान की डिटेल कैसे ऐड कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपके पास यहाँ पे ऑप्शन आता है कि आपके पास कितने चालान अवेलेबल है। आपके पास हो सकता है कि यहाँ पे 10 चालान हो, आपके पास हो सकता है 3 चालान हो, या आपके पास हो सकता है एक ही चालान हो। तो आपको नंबर ऑफ जितने भी आपके पास चालान है आप उनको ऐड कर सकते हैं। सपोज हमारे पास 2 चालान है, मैंने यहाँ पे 2 चालान को ऐड कर दिया है। अब यहाँ पे ये गलती हो गई कि मुझसे, अरे यार चालान तो एक ही था, मैंने 2 चालान ऐड कर दिए। तो आप चाहिए तो उन चालान को डिलीट भी कर सकते हैं। आपको वो रो सेलेक्ट कर लेनी है, देन यहाँ पे डिलीट ए रो, आप कौन सी नंबर लाइन को डिलीट करना चाहते हैं, 4 नंबर, तो यहाँ पे ओके कर दीजिए, तो वो रो वहाँ से हट जाएगी। अब सपोज 3 नंबर भी आपको डिलीट करना है, तो यहाँ पे मैंने लिखा 3 नंबर रो और यहाँ पे मैंने कर दिया ओके। तो आपकी इस तरह आप अपनी रो को ऐड भी कर सकते हो और यहाँ से आप डिलीट भी कर सकते हो।
तो हम हम आगे बढ़ते हैं कि जो चालान की डिटेल्स है वो मुझे फिल कैसे करनी है। उसके लिए जो आपने अपने टीडीएस के चालान का पेमेंट किया है वो चालान आपको यहाँ पे ओपन कर लेना है। वो चालान के थ्रू ही आप अपनी डिटेल्स फिल कर सकते हैं। यहाँ पे आपको सबसे पहले फाइनेंशियल ईयर देख लेना है। यहाँ पे आपने कौन सी सेक्शन के अंदर आपने पेमेंट किया है वो देख लेना है। आपने कितनी अमाउंट का पेमेंट किया है वो यहाँ पे आपको देख लेना है। देन आपका जो बीएसआर कोड होता है वो आपको ध्यान में रखना है। चालान का जो सीरियल नंबर होता है जो आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। अब कभी-कभी क्या होता है कि चालान सीरियल नंबर होता है जो बेसिकली पाँच डिजिट का होता है। कभी-कभी जो बैंक होती है वो आपको चार डिजिट का भी दे देती है या फिर तीन डिजिट का भी चालान नंबर जनरेट करके दे देती है। तो आपको ध्यान रखना है कि आपको टोटल नंबर ऑफ डिजिट फाइव ही रखने हैं। तो आपको उसके आगे जीरो जीरो लगा देना है। सपोज अगर उन्होंने तीन डिजिट का दिया है तो आपको उसके आगे जीरो जीरो लगा के उसको पाँच डिजिट का बना देना है। और बीएसआर कोड है वो बेसिकली सात डिजिट का होता है। तो अगर आपके पास छह डिजिट का अगर कोई बीएसआर कोड है तो उसके आगे आपको जीरो लगा के उसको सात डिजिट का कर देना है। उसके बाद आपको जो चालान का पेमेंट डेट आपने कब किया है वो डेट आपको यहाँ पे ध्यान में रखनी है। तो ये एक चालान का फॉर्मेट था जो हमने कोई बैंक से पेमेंट किया है, उसकी डेट, उसका बीएसआर कोड, उसका अमाउंट, वो सब यहाँ पे मेंशन हो गया है। तो ये चालान की डिटेल आपको यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप फिल करनी रहेगी। जैसे सपोज आपने यहाँ पे टीडीएस का पेमेंट किया है तो यहाँ पे टीडीएस का अमाउंट कितना है। उसके बाद अगर आपने कोई चालान में सरचार्ज, इंटरेस्ट, एजुकेशन सेस या कोई लेट फीस का पेमेंट किया तो वो आपको यहाँ पे फिल कर देना है। यहाँ पे आपकी टोटल जो चालान की डिपॉजिट वैल्यू है वो आपको यहाँ पे शो हो जाएगी कि आपने बेसिकली एक चालान के अंदर कितने कितने सेक्शन वाइज आपने पेमेंट किया है, इंटरेस्ट का, पेनल्टीज का, लेट फीस का, तो यहाँ पे पूरा आपको बाइफर्केशन उसका देना होगा। अब बहुत सारी दिक्कत यहाँ पे आती है कि बहुत जनों का आता है कि हमने जो चालान भरते समय उसमें गलती कर दी है, सेक्शन सेलेक्ट करने में गलती कर दी है, या फिर उसमें हमने इंटरेस्ट का कंपोनेंट ऐड करने से रह गया है। तो आपको यहाँ पे जब आप अपना टीडीएस का रिटर्न फाइल करते हैं तो उस समय आपके पास बहुत सारे ऑप्शन होते हैं कि आप अपनी सेक्शन को चेंज कर सकते हैं। आपने अगर इंटरेस्ट का बाइफर्केशन अलग से नहीं दिखाया तो उसको आप यहाँ पे शो कर सकते हैं। तो ये सारे बहुत सारे पॉइंट्स हैं जो आप इस रिटर्न में मॉडिफाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि अगर आपने कोई चालान में गलती कर दी है कि अगर आपने इंटरेस्ट और लेट फीस का पेमेंट चालान में आपने अलग से नहीं दिखाया तो आप उसको यहाँ पे बाइफर्केशन दे सकते हैं। देन उसका जो चालान का टोटल अमाउंट है वो आपका यहाँ से मैच होना चाहिए कि हमने ये चालान का पेमेंट किया, उसमें से इंटरेस्ट का बाइफर्केशन इतना था, लेट फीस का इतना था और टोटल मेरा चालान उतनी ही अमाउंट का बन रहा है। उसके बाद यहाँ पे आपका आता है कि बीएसआर कोड, जो बैंक एक रेफरेंस नंबर प्रोवाइड करती है जिसको हम बीएसआर कोड कहते हैं, तो वो आपको वहां पे पुट कर देना है।
उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन आता है कि डेट ऑन विच पेमेंट और डिपॉजिटेड, जब आपने उसका चालान का पेमेंट किया वो डेट आपको यहाँ पे मेंशन कर देनी है। जो टेंडर डेट होती है, मतलब आपने इस दिन अपने चालान का पेमेंट किया था। उसके बाद आता है कि चालान का सीरियल नंबर, जो आपको यहाँ पे मेंशन कर देना है कि सपोज चालान का जो सीरियल नंबर है वो यहाँ पे ये है, हमने यहाँ पे इसको मेंशन कर दिया है। अब यहाँ पे क्या होगा कि आपसे सपोज कोई गलती हो गई है, जैसे मैंने यहाँ पे ये चालान नंबर है वो 4 डिजिट का लिख दिया है, जबकि यहाँ पे ये चालान नंबर है वो 5 डिजिट का है। तो यहाँ पे जब आप अपने टीडीएस के रिटर्न को प्रोसेस करेंगे तो वहाँ पे वो क्वेरी बता देगा कि आपने चालान नंबर है वो गलत डाला है, तो आपको इसको रेक्टिफाई कर लेना है। आपको यहाँ पे जैसे ही पता चल जाता है तो आप यहाँ पे टिक करके इसको रेक्टिफाई कर सकते हैं। सपोज मुझे यहाँ पे पता चल गया तो मैंने इसको रेक्टिफाई कर दिया है। उसके बाद आप आगे ऑप्शन बढ़ते हैं कि आपने चालान नंबर डाल दिया। उसके बाद यहाँ पे आता है कि mode of deposit through book adjustment और नो। अगर आपने इसका टीडीएस का पेमेंट किया है तो आपको यहाँ पे वो ऑप्शन को नो सेलेक्ट कर लेना है कि हमने ये टीडीएस का चालान पेमेंट किया है, हमने कोई बुक एडजस्टमेंट नहीं किया है। उसके बाद आता है कि इंटरेस्ट टू बी एलोकेट, अगर कोई इंटरेस्ट का पोर्शन है जो आपने चालान के साथ दिखाया है तो उस अमाउंट को आपको यहाँ पे दिखा देना है। अगर कुछ आपने अदर पेमेंट दिखाया है, चाहे वो फीस, लेट फीस या कुछ पेनल्टी हो, तो उसको आपको यहाँ पे मेंशन कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आता है कि आपने कौन से हेड में अपना चालान का पेमेंट किया है। यहाँ पे 200 होता है जो आप रेगुलर टैक्स पेमेंट करते हैं उसके लिए, 400 होता है कि अगर आपने असेसमेंट के थ्रू कोई आप पेमेंट कर रहे हैं टीडीएस का तो आपको यहाँ पे सेक्शन 400 सेलेक्ट करना होगा। आपने यहाँ पे चालान की डिटेल सेव कर दी है, जितने चालान आपको ऐड करने हैं आप ऐड कर सकते हैं। अगर आपने कोई चालान गलती से ऐड कर दिया है तो उसको आप डिलीट भी कर सकते हैं। अगर आपने कोई चालान ऐड करना रह गया तो आप यहाँ से उस रो को अभी भी नीचे ऐड कर सकते हैं। तो उसके बाद था कि ये चालान की डिटेल फिल हो गई है। अब नेक्स्ट डिटेल आता है एनेक्शर, जिसमें हम डिडक्टी की डिटेल्स डालते हैं, जिसमें मैंने आपको बताया कि उनका पैन नंबर, उनका नाम और उनका जो डेट ऑफ पेमेंट है वो सब चीज़ें आपको यहाँ पे बेसिकली आपके पास होनी चाहिए। तो यहाँ पे हम डिटेल कैसे ऐड कर सकते हैं, यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन आता है इंसर्ट ए रो। आपको चालान नंबर जितने हमने चालान ऐड किए हैं, सपोज आपने वहाँ पे दो चालान ऐड किए हैं तो यहाँ पे दोनों चालान की डिटेल्स आ जाएगी। अब ये पूछ रहा है कि number of deductee records to be added. अब हो सकता है कि आपने जो एक पेमेंट किया है उसमें हो सकता है कि चार वेंडर्स का मिलकर आपने एक ही साथ में पेमेंट दे दी है, तो आपको यहाँ पे उनकी नंबर ऑफ जो रोज है आपको 4 ऐड करनी होगी। अगर आपको लगता है कि नहीं वो मैंने सिंगल यूजर का एक ही पेमेंट करवाया तो आपको यहाँ पे नंबर ऑफ रोज में एक ही ऐड करना होगा।
तो हम अब समझते हैं कि जैसे मैंने फर्स्ट चालान का जो पेमेंट किया उसमें मेरे जो डिडक्टी थे वो दो डिडक्टी थे कि मैंने दोनों का टोटल करके एक साथ चालान का पेमेंट कर दिया है। तो मैंने यहाँ पे जो फर्स्ट चालान है उसमें मैंने यहाँ पे दो लिखा और जो मेरा सेकंड चालान है वो मैंने पर्टिकुलर एक ही पर्सन का पेमेंट किया है। तो मैंने यहाँ पे सेकंड में पर्टिकुलर एक पर्सन का लिख दिया है कि मुझे एक ही रो ऐड करनी है। जैसे मैं यहाँ पे ओके करूंगा आपके सामने तीन रोज अवेलेबल हो जाएगी। यहाँ पे जो आपने चालान की डिटेल डाली थी वो ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाएगी कि आपने जो फर्स्ट चालान है उसमें आपने दो ऐड किए हैं और जो सेकंड चालान है उसमें आपने एक रो ऐड की है। यहाँ पे आपको उसका सेक्शन सेलेक्ट कर लेना है जो आपको यहाँ पे चालान पे दिखेगा कि आपने 94Q सेक्शन में पेमेंट किया है या फिर आपने इसका पेमेंट 94A सेक्शन में किया है, तो वो सेक्शन आपको यहाँ पे मेंशन कर देनी है। मैंने आपको बताया था कि अगर आपने चालान फिल करते समय अगर कोई मिस्टेक कर दिया है तो उस सेक्शन को आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो कि पर्टिकुलर ये 94A की जगह 94J का पेमेंट था, तो आप यहाँ पे इसको टिक करके 94A की जगह आप 94J कर सकते हैं। तो ये ऑप्शन था कि अगर आपने कुछ चालान में मॉडिफिकेशन करना है तो आप यहाँ पे कर सकते हो कि यहाँ पे अगर आपसे चालान में कोई मिस्टेक हो गई है तो उसको आप यहाँ पे रिटर्न फाइल करते समय सुधार सकते हैं। जो आपने डिटेल वहाँ पे फिल की थी कि उसका इंटरेस्ट कंपोनेंट कितना है, फीस का कंपोनेंट कितना है, वो यहाँ पे ऑटोमेटिक आ जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे डिडक्टिव रेफरेंस नंबर जो यहाँ पे कंपलसरी नहीं है, आपको यहाँ पे ये पुट नहीं करना है। अगर आपके पास यहाँ पे कोई नंबर है तो आप यहाँ पे उसका नंबर डाल सकते हैं। उसके बाद आता है कि जो डिडक्टी है उसका पैन का डिटेल। सबसे पहले आपको ये ध्यान रखना है कि अगर आपने यहाँ पे पैन नंबर में कुछ मिस्टेक की है तो ये आपका रिटर्न प्रोसेस नहीं करने देगा। सपोज यहाँ पे टेन डिजिट का जो पैन नंबर होता है आपने यहाँ पे एक डिजिट कम लिख दिया है तो ये रिटर्न में एरर दिखा देगा कि पैन में मिसमैच है। या फिर अगर आपने डिजिट तो सही लिखा है बट आपने कुछ नंबर आगे पीछे कर दिया, उसकी वजह से अगर आपका पैन गलत माना जाएगा तो उस पर हो सकता है कि डिपार्टमेंट आपको ट्वेंटी परसेंट लाइबिलिटी कैलकुलेट करके भेज दे। तो आपको मेक श्योर हो जाना है कि जब भी आप यहाँ पे अपना पैन नंबर लिखते हैं एकदम ध्यान से लिखें और सही तरीके से लिखें। उसके बाद आता है नेम ऑफ द डिडक्टी, कि यहाँ पे उस पर्सन का नाम क्या है जिसका हम टीडीएस डिडक्ट कर रहे हैं और उसके पैन अकाउंट में हम उसका टीडीएस का अमाउंट जमा कर रहे हैं। यहाँ पे उसका नाम आपको फिल कर देना है। उसके बाद आता है कि डेट ऑफ पेमेंट या क्रेडिट, इन दोनों में से जो भी डेट होती है कि आपने उसका जो टीडीएस का अमाउंट है वो आपने कब बुक किया। सपोज हमने थर्टी फर्स्ट मार्च को बुक किया है तो मैं यहाँ पे डेट ऑफ पेमेंट लिख दूंगा कि पेमेंट और credit whichever is earlier. अगर आपने उसको पहले पे कर दिया है तो पेमेंट का डेट आ जाएगा, अगर आपने उसका बिल बुक कर दिया है तो वो डेट पहले आ जाएगी। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है दोनों में से जो भी डेट हो अपनी टीडीएस की लाइबिलिटी वो डेट से शुरू हो जाती है। उसके बाद आता है कि अमाउंट पेड। अगर आपने सपोज 94 ए में टोटल टीडीएस आपने वन लाख फोर्टी थाउजेंड या वन लाख फिफ्टी थाउजेंड किया, उसमें से समझो कि दो डिडक्टी थे, उसमें से आपने उनको कितना अमाउंट के ऊपर आपने कितना टीडीएस डिडक्ट किया। तो यहाँ पे आपको जो बेसिक डिटेल है कि कितना अमाउंट आपने उनको पे किया है। सपोज यहाँ पे मेरे जो फर्स्ट चालान थे उसमें दो डिडक्टी थे, तो मैंने यहाँ पे दिखाया कि फर्स्ट डिडक्टी है जो ए नंबर है उसको मैंने नाइन लैक्स का पेमेंट दिया है, तो मैंने यहाँ पे नाइन लैक्स लिख दिया। और जो सेकंड डिडक्टी है उसको मैंने इतना पेमेंट दिया है, तो मैंने यहाँ पे उसका डिटेल भी लिख दिया है। अब बचा जो सेकंड चालान है उसमें तो एक ही डिडक्टी था, तो सारा जो टीडीएस भरा है मैंने उसी डिडक्टी का है, तो यहाँ पे मैंने उसको जितना मैंने अमाउंट पे किया है जिसके ऊपर मैंने टीडीएस कट किया है वो अमाउंट आपको यहाँ पे लिखनी है। यहाँ पे मैंने वो अमाउंट लिख दी और उसका मैंने टीडीएस कितना कट किया है। सपोज कि नाइन लैक्स है, वो नाइन्टी फोर ए में है, तो मैंने उसका टेन परसेंट टीडीएस डिडक्ट किया है, तो वो मैंने यहाँ पे नाइन्टी फोर ए सेक्शन के अंदर दस परसेंट उसका टीडीएस का अमाउंट यहाँ पे लिख दिया है। आपको यहाँ पे टीडीएस का जो चालान है वो आपको यहाँ पे मैच कर देना है। अगर आपने कुछ इंटरेस्ट या लेट फीस का पेमेंट दिया तो उन सबको मिला के आपका जो टोटल चालान अमाउंट है वो मैच होना चाहिए। उसके बाद अगर आपने कुछ एजुकेशन सेस, इंटरेस्ट कुछ पेमेंट किया तो आपको यहाँ पे लिख देना है। अब यहाँ पे ये कह रहा है कि आपने उसका टीडीएस डिडक्ट कितना किया वो आपके ये सेक्शन में आ गया है। अब आपने टीडीएस का डिपॉजिट कितना किया है गवर्नमेंट को, वो भी सेम ही होगा। सपोज आपने नौ लाख अमाउंट है उसके ऊपर आपने नब्बे हजार रुपये टीडीएस कट किया है तो आपने गवर्नमेंट को भी नब्बे हजार रुपये ही भरे हैं। तो यहाँ पे जो आपने टैक्स डिपॉजिट किया है वो आपको अमाउंट यहाँ पे लिख देना है। उसके बाद ऑप्शन आता है कि यहाँ पे डेट ऑफ डिडक्शन, ये वही डेट होती है जिस डेट को हमने या तो बिल बुक किया है या फिर जिस डेट को हमने पेमेंट किया है, वही डेट हमारी डेट ऑफ डिडक्शन है कि हमने वही डेट को टीडीएस का डिडक्शन किया और उसी के हिसाब से आपको जो नेक्स्ट मंथ आता है उसमें आपको टीडीएस का पेमेंट कर देना होता है। अगर आप वो डेट के ऊपर आप पेमेंट करते हैं तो आपको इंटरेस्ट अलग से पे करना रहेगा। उसके बाद यहाँ पे सेक्शन आता है कि अगर आपके पास लोअर डिडक्शन है, सपोज आप कुछ ई कॉमर्स में ट्रेड कर रहे हैं, वहां पे अगर आपका फ्लिपकार्ट या अमेजोन अगर उनके ऊपर आप कोई टीडीएस कट करते हैं तो वो एक आपको लोअर डिडक्शन सर्टिफिकेट देते हैं कि सपोज कोई सेक्शन का पेमेंट कर रहे हैं नाइन्टी फोर सी, उसमें जो रेट ऑफ टीडीएस है वो टू परसेंट आता है कंपनीज के ऊपर, तो वहां पे वो लोग आपको लोअर डिडक्शन प्रोवाइड करते हैं कि आप हमारा टू परसेंट की जगह पॉइंट वन परसेंट ही आप टीडीएस डिडक्ट कीजिए। जो भी सेक्शन में आपके पास वो सर्टिफिकेट पड़ा है वो सेक्शन आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे जो सर्टिफिकेट का नंबर होता है वो आपको यहाँ पे मेंशन करना जरूरी है, जो गवर्नमेंट वेरीफाई करेगी कि हाँ आपने जो point one percent TDS cut किया है, जो एक्चुअल रेट से आपने कम डिडक्ट किया है, तो वो जेन्यून है, तो आपको कोई भी इंटीमेशन या नोटिस नहीं आएगा। अगर आपने यहाँ पे सर्टिफिकेट नंबर नहीं लिखा है तो हो सकता है कि आपको नोटिस आ जाए कि आपने जो सर्टिफिकेट नंबर है वो आपने यहाँ पे मेंशन नहीं किया है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप इस बेनिफिट को अवेल करते हैं तो आपको यहाँ पे उसका सर्टिफिकेट नंबर जो एकदम सही होना चाहिए आपको यहाँ पे प्रोवाइड कर देना है। ऐसे ही सपोज आपने कुछ स्विगी या जोमेटो में कुछ बिजनेस किया है तो हो सकता है कि वो भी आपको लोअर डिडक्शन प्रोवाइड करते हैं, तो आपको वो चीज़ यहाँ पे फिल कर देनी है। अदरवाइज जो रेट से आपने टीडीएस डिडक्ट किया है वो रेट आपको यहाँ पे फिल कर देना है। सपोज 94 ए तो मैंने 10% यहाँ पे डिडक्ट किया है, तो यहाँ पे रेट मैंने यहाँ पे 10 पुट कर दिया है। तो ये तो था कि जो TDS return फाइल करते समय जो बेसिक जो नॉर्मल हम फाइल करते हैं उसमें जो डिडक्टी की डिटेल है वो हमने यहाँ पे फिल कर दी है। अब उसके आगे आता है कि यहाँ पे गवर्नमेंट ने कुछ यहाँ पे ऑप्शंस ऐड किए हैं कि अगर आपने विड्रॉल जो 20 लैक्स के ऊपर किए हैं बट लेस देन 1 करोड़ है, या फिर 20 लैक्स से अबव है और 1 करोड़ के भी अबव है, तो यहाँ पे कुछ बहुत सारी सेक्शंस है जो बैंकिंग या फाइनेंस में जो डील करते हैं उनके लिए यहाँ पे ऑप्शंस ऐड किए हैं, तो वो हमको ध्यान रखने की जरूरत नहीं है। अगर हम अपना रिटर्न फाइल करते हैं तो आपको बेसिकली चालान और उससे रिलेटेड जो डिडक्टी की डिटेल है वही आपको यहाँ पे फिल करनी है। अगर अदर देन जो फाइनेंस इंस्टीट्यूशनल है या फिर बैंकिंग सेक्टर है वो इस ऑप्शन का यूज कर सकते हैं कि अपने डिडक्टी का जो वो टीडीएस कट करते हैं वो उन्होंने कैश का जो लिमिट है वो 1 करोड़ के नीचे रखा है या फिर वो 20 लैक्स के नीचे है या 20 टू 1 करोड़ के बीच में है, तो उनको यहाँ पे वो डिटेल्स फिल करनी रहेगी। उसके बाद यहाँ पे आता है कि अदर सर्विसेज ऑफ टिन, ये हमारे लिए काम का नहीं है, बट ये उन्होंने एक एडॉन्स दे के रखा है कि अगर आप यहाँ पे कुछ भी हमारी जो दूसरी फैसिलिटीज है अगर आप उनको अवेल करना चाहते हैं, जैसे सपोज आप पैन के लिए अप्लाई कर रहे हैं या फिर पैन का वेरिफिकेशन कर रहे हैं या फिर जो आपका जो इनकम टैक्स का रिफंड है उसका आप स्टेटस जानना चाहते हैं, तो आप ये हाइपर लिंक पे आप टिक करके डायरेक्टली आप वेबसाइट पे जा सकते हैं। हमें यहाँ पे बेसिकली तीन चीज़ों का ध्यान रखना है। सबसे पहले जो आता है वो फॉर्म, कि आपने वो फॉर्म प्रॉपर जो आपका रिटर्न है वो पीरियड, उसका जो फाइनेंशियल ईयर है, जो बेसिक डिटेल्स है कंपनी की, ऑनर की, वो आपको यहाँ पे पुट कर देनी है। सेकंड ऑप्शन आता है कि चालान, कि आपने चालान से रिलेटेड जो भी यहाँ पे डिटेल्स थी वो फिल कर दी है, कहीं आपके चालान पेमेंट करने में कहीं पे मिस्टेक हो गई है तो उसको भी आप यहाँ पे रेक्टिफाई कर सकते हो। उसके बाद आता है कि एनेक्सर 1, जिसमें आपको अपनी डिडक्टी की डिटेल फिल करनी होती है, उनका नाम, बेसिकली उनका पैन नंबर, उनका डेट ऑफ पेमेंट, वो सब चीज़ आपको यहाँ पे एकदम अच्छी तरीके से फिल करनी रहेगी, क्योंकि यही डिटेल आपके फॉर्म 16A पे प्रिंट होके आएगी। अब हम उसके बाद बढ़ते हैं कि सबसे पहले हमने ये सब चीज़ें कर ली है। अब मुझे लगता है कि कुछ मेरा यहाँ पे काम पेंडिंग है, मेरे पास हो सकता है कि सपोज सी एस I file नहीं हो या कोई जो डिडक्ट है उसका पैन नंबर नहीं है, तो मैंने ये ड्राफ्ट को यहाँ पे सेव कर लिया है। ये आपको लोकेशन पूछेगा कहाँ पे आपको सेव करना है, वहाँ पे आप सेव करके इसको ऑप्शन को ओके कर सकते हैं। अब हम आते हैं कि हमने अपनी डिटेल्स तो फिल कर दी है। अब मैं यहाँ पे क्रिएट ए फाइल पे टिक करूंगा। सपोज आपने कुछ भी इंफॉर्मेशन अगर आपने पेंडिंग रखी है तो यहाँ पे वो डिटेल्स पॉपअप दे देगा कि आप इस डिटेल को फिल करो, तभी आप अपना आगे का रिटर्न प्रोसेस कर सकते हैं। तो चलिए हम एक बार देखते हैं क्रिएट ए फाइल। जैसे मैंने यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे ये बोल रहा है कि provide valid mobile number of responsible person. यहाँ पे अगर आपने कुछ भी डिटेल पेंडिंग रखी है तो ये आपके रिटर्न को आगे प्रोसीड नहीं करेगा। तो सबसे पहले आपको फॉर्म पे आना है। आप देखिए कि बेसिक इंफॉर्मेशन आपने कहाँ पुट की है। ये बोल रहा है कि आपने मोबाइल नंबर नहीं प्रोवाइड की है, तो आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर प्रोवाइड कर देना है। यहाँ पे मैंने जो भी मोबाइल नंबर है वो यहाँ पे पुट कर दिया है। अब आप इसको वापस से क्रिएट फाइल पे टिक करके आगे के प्रोसेस को कर सकते हैं। अब यहाँ पे जैसे ही आप यहाँ पे प्रोवाइड डिटेल्स कर दिए तो यहाँ पे आपके पास ऑप्शंस आएगा। सबसे पहले चालान इनपुट फाइल, यानी आपको सी एस आई फाइल होती है जो आपको यहाँ पे लेके आनी रहेगी। उसके बाद आता है कि आप इस फाइल को कहाँ पे सेव करना चाहते हैं। तो एरर और अपलोड, मतलब आपने कुछ TDS का रिटर्न बनाया, हो सकता है उसमें एरर हो या फिर नहीं भी हो, तो आपको उसको सेव कहाँ करना है वो डिटेल आपको यहाँ पे फिल करनी होगी। और सेकंड आता है कि अगर आप कोई करेक्शन करते हैं तो आपको ये ऑप्शन का यूज करना है। अब हम सबसे पहले आते हैं कि चालान इनपुट फाइल क्या होती है और इसको हम कैसे और कहाँ से हम इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो C S I file basically ये होती है कि जो भी आप क्वार्टर का रिटर्न फाइल कर रहे हैं उससे रिलेटेड आपने कितने चालान्स का पेमेंट किया है उसकी एक समराइज डिटेल होती है, जिसको आपको पहले ट्रेसेस की साइट में जाके आपको उसको डाउनलोड करना होता था, अभी आप डायरेक्टली उसको इनकम टैक्स पोर्टल से भी कर सकते हैं। तो चालान जो सी एस आई फाइल होती है उसको आप इनकम टैक्स पोर्टल पे जाके आप अपना अकाउंट लॉगिन करके वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए हम समझते हैं कि कैसे हम इसको डाउनलोड करेंगे। तो सबसे पहले हम वेबसाइट पे आ गए हैं। यहाँ पे हमने लॉगिन किया है जो ई फाइलिंग पोर्टल होता है। यहाँ पे मैंने लिखा है ई फाइलिंग। जैसे ही आप क्लिक करेंगे ई फाइलिंग इनकम टैक्स का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको लॉगिन कर लेना है। आपका जो टेन नंबर है उससे आपको यहाँ पे लॉगिन करना होगा। तो आपका जो भी टेन नंबर है आप यहाँ पे पुट कर दीजिए उसको। यहाँ पे मैंने टेन नंबर डाल दिया। देन आपको उसको लॉगिन कर देना है। जैसे ही आप लॉगिन करेंगे, जैसे ही आप लॉगिन करेंगे यहाँ पे आपको डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको ई फाइल के टैब पे जाना है। यहाँ पे ई पे टैक्स, इस पे आपको टिक कर लेना है। जैसे ही आप टिक करेंगे यहाँ पे आपके जो भी चालान से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन आ जाएगी कि सपोज हम क्वार्टर वन का कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको उससे पहले भी जितने भी आपने TDS के पेमेंट किए हैं वो सब आपको यहाँ पे शो होने लगेंगे। आप यहाँ पे जाके देख भी सकते हैं कि आपने अभी तक कितने चालान जनरेट किए हैं, आपने किन किन चालान का पेमेंट कर दिया, वो सक्सेसफुली हो गया, उसका स्टेटस देख सकते हैं। और यहाँ से आप चालान की इनपुट फाइल डाउनलोड कर सकते हैं। तो सपोज हम क्वार्टर फोर का जो लास्ट ईयर का है उसका हम रिटर्न फाइल कर रहे हैं, तो उसके रिलेटेड जो भी पेमेंट था मैंने अप्रैल महीने में किया है, तो यहाँ पे मैंने वो पीरियड सेलेक्ट कर लिया है। हो सकता है कि आपने अप्रैल की जगह जुलाई में भी पेमेंट दिया हो, तो आपने जो पीरियड में पेमेंट दिया है वो पीरियड यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे ही मैं वो पीरियड सेलेक्ट करूंगा, यहाँ पे आपको फिल्टर चालान कि कितने चालान थे, ये दो चालान थे जिनका डिटेल मैंने टीडीएस के रिटर्न में ऐड किया है। यहाँ से मैं उसको डाउनलोड चालान फाइल कर दूंगा। जैसे ही मैं यहाँ पे डाउनलोड करूंगा, यहाँ पे वो एक जो आपकी सीएसआई फाइल है वो डाउनलोड हो जाएगी और आप उसको यहाँ पे रिटर्न फाइल में यूज कर सकते हैं। जैसे ही अब यहाँ पे आप टिक करेंगे चालान की इनपुट फाइल, तो ये आपको पाथ पूछेगा कि वो सीएसआई फाइल जहाँ पे आपने डाउनलोड की है उसका पाथ क्या है। जो फाइल आपने डाउनलोड की थी वो आपने यहाँ पे सेलेक्ट कर ली है। उसके बाद यहाँ पे आता है कि अगर आप अपना रिटर्न फाइल करते हैं तो उसको आप अपने रिटर्न की जो कॉपी है वो कहाँ पे सेव करना चाहते हैं, तो वो डिटेल या पाथ आपको यहाँ पे देना होगा। सपोज हम सी ड्राइव में सेव कर रहे हैं, मैंने यहाँ पे एक टीडीएस का फोल्डर बना दिया है, इसको मैंने यहाँ पे सेव कर दिया है कि मेरी अगर फाइल अगर सक्सेसफुली भी हो जाती है तो भी मुझे इसको यहीं पे सेव करनी है, अगर इस फाइल में कुछ एरर होती है तो भी इसको मुझे यहीं पे ही सेव करनी है। अब मैंने जैसे ही दोनों फाइल यहाँ पे सेलेक्ट कर ली है, यहाँ पे आपको वैलिडेट कर देना है। जैसे ही आप वैलिडेट करेंगे, यहाँ पे कुछ भी अगर एरर होगी या फाइल अगर सक्सेसफुली डाउनलोड हो जाएगी तो यहाँ पे आपको एक पॉपअप आएगा। अगर एरर आती है तो आपका यहाँ पे इंटरनेट एक्सप्लोरर में आप उस एरर को ओपन कर सकते हैं, देख सकते हैं कि क्या क्वेरीज है। सपोज आपने कुछ पेन में मिस्टेक कर दिया है या सपोज आपने कुछ जो चालान का टोटल है वो कहीं पे मैच नहीं हो रहा है, तो उसको आपको क्वेरी को सॉर्ट आउट कर देना है। देन आप इसको वापस से वैलिडेट कर सकते हैं। जैसे ही आप वैलिडेट करते हैं और आपका यहाँ पे वैलिडेट सक्सेसफुली जब तक नहीं आ जाता है तब तक आप इस फाइल को आगे प्रोसीड नहीं कर सकते हैं। मैंने जैसे ही यहाँ पे ओपन किया, यहाँ पे जो आपकी फाइल सक्सेसफुली डाउनलोड हो गई थी वो यहाँ पे ऑटोमेटिकली सेव हो गई है और वो पेज आपका ओपन हो गया है। यहाँ पे आपको दिखा रहा है कि उससे रिलेटेड जो भी फाइल्स है वो सब यहाँ पे अवेलेबल हो गई है। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, जो 27A है, जो आपने डिटेल्स फिल की है चालान में, उसकी सारी डिटेल एक समराइज आपको यहाँ पे शो हो जाती है कि आपने कौन से टेन पे फाइल किया है, क्या आपका पैन नंबर है, कौन आपके एम्प्लॉयर है उनकी डिटेल, जो रेस्पॉन्सिबल पर्सन है उनकी डिटेल, और आपने बेसिकली टीडीएस कितना अमाउंट यहाँ पे पे किया है और टोटल आपने कितना डिपॉजिट किया है, उसकी एक समराइज समरी आ जाती है। उसको आपको वेरीफाई कर लेना है कि हाँ ये डिटेल एकदम सही है, तो फिर आप इसको स्टेटमेंट को फाइल कर सकते हैं। अब स्टेटमेंट को फाइल करने के दो तरीके हैं बेसिकली। फर्स्ट कि अगर आप ये जो 27A आया है आप इसमें जो रेस्पॉन्सिबल पर्सन है उनका साइन और कंपनी का स्टैम्प लेके आप मैनुअली कोई भी एनएसडीएल का जो सेंटर होते हैं वहाँ पे आप जाके इसको फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं। वो आपसे कुछ 49 या 50 रुपीज़ का फीस चार्ज करते हैं और आपका रिटर्न सबमिट हो जाएगा और एक आपको प्रोविजनल रिसिप्ट प्रोवाइड कर देंगे। ये तो था कि ऑफलाइन मोड। अगर आप 50 रुपीज़ या 40 रुपीज़ जो भी आप खर्च नहीं करना चाहते हैं, आप घर बैठे ऑनलाइन ही अपना रिटर्न अगर प्रोसीड करना, अगर आप घर बैठे ही अपना स्टेटमेंट फाइल करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको सबसे पहले इनकम टैक्स का जो वेबसाइट है वहाँ पे आपको लॉगिन कर देना है। वहाँ पे आप जैसे ही लॉगिन करते हैं तो यहाँ पे एक ऑप्शन आता है डैशबोर्ड पे ई फाइल इनकम टैक्स फॉर्म्स। यहाँ पे आपको फाइल इनकम टैक्स फॉर्म्स, यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है कि आप कौन से फॉर्म को फाइल करना चाहते हैं। जैसे टीडीएस में दो फॉर्म्स होते हैं, 24Q एंड 26Q। तो यहाँ आपको एकदम ध्यान रखना है कि वो 24Q गलती से आप नहीं सेलेक्ट कर दें यहाँ पे। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि जो 26Q आप फाइल कर रहे हैं उसी को ही आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है, गलती से आप कोई दूसरा फॉर्म नहीं सेलेक्ट करें। उसके लिए यहाँ पे आपको फॉर्म आ गया सबसे नीचे, इसको आप फाइल नाउ पे टिक कर सकते हैं। अब यहाँ पे ऑप्शन आता है लेट्स गेट स्टार्टेड. अगर आपने वो फाइल सब बना दी है तो आपके पास यहाँ पे डिटेल्स कुछ आएगी, उसको आपको फिल करना होगा, देन आप अपने रिटर्न को फाइल कर सकते हैं। जैसे सबसे पहले यहाँ पे फॉर्म पूछता है तो हमको यहाँ पे 26Q जो हम अदर देन सैलरी फाइल कर रहे हैं उसको आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। आप कौन से फाइनेंशियल ईयर का आप अपना रिटर्न फाइल कर रहे हैं उसको आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। सपोज हम 22-23 का रिटर्न फाइल कर रहे हैं, तो कौन सा क्वार्टर से वो बिलोंग करता है, क्वार्टर फोर। अगर आप करेक्शन कर रहे हैं तो आपको यहाँ पे करेक्शन पे टिक कर लेना है और जो आपने ओरिजिनल रिटर्न फाइल किया उसकी डिटेल आपको यहाँ पे फिल करनी रहेगी। अगर आप रेगुलर रिटर्न फाइल कर रहे हैं तो आपको यहाँ पे कोई भी डिटेल प्रोवाइड नहीं करनी है। यहाँ पे जो आपका रिटर्न का जो समरी बनी थी उसकी जो जिप फाइल है वो आपको यहाँ पे अपलोड करनी होगी। तो अब हम चलते हैं, जो मैंने ये टीडीएस का रिटर्न बनाया है तो यहाँ पे एक एफवीयू फाइल जनरेट हो गई है जिसको आपको अपने रिटर्न पोर्टल पे अपलोड करना रहेगा। आप जैसे ही यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे, कॉम्प्रेस टू जिप फाइल, इसको आपको हमेशा जिप फाइल बना लेना है, उसके बाद ही आप इसको अपलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप यहाँ पे उसको जिप फाइल बनाते हैं, आपको यहाँ पे अटैच ए फाइल का ऑप्शन आएगा, आपको वो पाथ सेलेक्ट कर देना है जहाँ पे आपने उसको जिप बनाया है और उस फाइल को सेलेक्ट करके ओपन कर देना है। अगर यहाँ पे भी कुछ फाइल में कुछ क्वेरी होगी, सपोज आपने जो टीडीएस का जो आरपीयू डाउनलोड किया है वो हो सकता है पुराना हो, उसके बेस पे आपने यहीं पे ही अपना टीडीएस का रिटर्न समरी बना दिया और यहाँ पे आपने अपलोड कर दिया, तो हो सकता है कि यहाँ पे कुछ फाइल में क्वेरी आ जाए कि जो टीडीएस का रिटर्न आरपीयू है वो आपने लेटेस्ट यूटिलिटी नहीं ली है, या फिर हो सकता है कि आपका रिटर्न सबमिट भी हो जाए बट एक दिन के बाद वहाँ पे साइट पे आप देखेंगे तो वो हो सकता है रिजेक्टेड हो जाए। तो इसके लिए आपको हमेशा ध्यान रखना है कि जब भी आप अपना टीडीएस का रिटर्न इस यूटिलिटी के थ्रू आप फाइल करते हैं तो आपको उसी दिन की यूटिलिटी डाउनलोड कर देनी है।
देन आपको अपना रिटर्न का प्रोसेस करना है। उसके बाद आप यहाँ पे प्रोसीड टू ई वेरीफाई कर सकते हैं। ई वेरीफाई में दो ऑप्शंस आएंगे आपके पास, या तो आप आधार ओटीपी के थ्रू आप इसको रिटर्न को सबमिट कर सकते हैं, या फिर अगर आपके पास डीएससी अवेलेबल है तो आप डीएससी के थ्रू भी अपने रिटर्न को फाइल कर सकते हैं। जैसे ही आप यहाँ पे अपना रिटर्न फाइल कर देंगे, अगर आपका रिटर्न सक्सेसफुली फाइल हो जाता है तो यहाँ पे जाके आप उसको चेक कर सकते हैं। ई फाइल, यहाँ पे income tax form, view filed form, कि मेरा जो रिटर्न है वो फाइल हो गया या नहीं हो गया, तो आप यहाँ पे जाके उसको चेक कर सकते हैं कि आप अपना रिटर्न कब सबमिट किया और वो एक्सेप्टेड एट ई फाइलिंग, मतलब आपका रिटर्न फाइल हो गया है। आपको ये ध्यान रखना है कि जब भी आप अपना रिटर्न फाइल करें उसकी जो रिसिप्ट है वो आप हमेशा डाउनलोड कर लें, क्योंकि क्या होगा कि कभी भी सिस्टम की कुछ एरर होती है, आपका अगर वो रिटर्न प्रोसेस नहीं हुआ या फिर समझो एक्सेप्टेड नहीं हुआ तो हो सकता है कि आपकी इसके ऊपर पेनल्टीज चालू हो जाए। जो आपका अगर टीडीएस का रिटर्न है वो ड्यू डेट के अंदर अगर आप अपना रिटर्न नहीं फाइल करते हैं तो आपको पर डे की जो लेट फीस है वो टू हंड्रेड रुपीज़ पे करनी होगी। सपोज आप अगर इस रिटर्न में नहीं पे करते हैं तो आपको जब भी आप अपना नेक्स्ट रिटर्न फाइल करें उसमें वो लेट फीस का पेमेंट आप करवा दें। अदरवाइज जो नो अदरवाइज आपको गवर्नमेंट से जो नोटिस इशू हो सकता है उसके बिहाफ पे भी जाके आप अपना लेट फीस का पेमेंट कर सकते हैं। तो आपको हमेशा ध्यान रखना है कि आपने जैसे ही अपना रिटर्न फाइल किया है तो उसका जो एक्नॉलेजमेंट है वो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आपने यहाँ पे एक्नॉलेजमेंट डाउनलोड किया है तो उसकी एक डिटेल्स आपके पास आ गई है कि ई फाइलिंग एक्नॉलेजमेंट नंबर क्या है, जो प्रोविजनल रिसिप्ट नंबर है वो क्या है, तो आपका अपना रिटर्न फाइल हो गया है। अब अगर आपने अपना रिटर्न फाइल कर दिया है तो आप सेवन डेज के बाद कभी भी आप ट्रेसेस की साइट पे जाके अपने फॉर्म सिक्सटीन ए डाउनलोड कर सकते हैं। जो भी डिडक्टी के आपने टीडीएस डिडक्ट किए हैं उनका फॉर्म सिक्सटीन प्रोवाइड कर सकते हैं। तो ये तो था कि टीडीएस का जो फर्स्ट रिटर्न होता है जो 26Q जो अदर देन सैलरी होता है उसको हम कैसे फाइल करते हैं, उसका स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस हमने पूरा इस वीडियो में समझा है। कैसे आपने चालान में कुछ करेक्शन कर दिया है तो उसको हम कैसे रेक्टिफाई कर सकते हैं और इस प्रोसेस को बिना किसी सॉफ्टवेयर के कैसे खुद से घर बैठे ई फाइलिंग कर सकते हैं। अब हम हमारी जो नेक्स्ट वीडियो है वो हम लेके आएंगे 24Q में, जो सैलरीड पर्सन के लिए होता है। तो आप चैनल पे बने रहिए। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पे भी प्रेस कर दें। जैसे हम इसकी अगली वीडियो लेके आएंगे 24Q तो आपको एक उसका नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। अगर आपको ये वीडियो इंफॉर्मेटिव लगी हो, अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.